नमस्कार, political trends में आपका स्वागत है। मैं हूं निधि कुमारी। आज हम रांची के जाने माने चिकित्सक, होम्यो चिकित्सक Dr Rajeev Kumar के पास आए हुए हैं। हम इनसे बातचीत करके जानेंगे कुछ सलाह और कोरोना के बाद के समस्याएं।
जी नमस्कार। नमस्कार, मैं Dr Rajeev Kumar, सचिव the homeopathic medical association of India Ranchi.
Sir, आपसे हमारा यह पहला सवाल होगा कि जिन लोगों को कोरोना हो गई है उनकी क्या-क्या समस्याएं हैं और वो क्या-क्या मतलब परेशानियों का सामना कर रहे हैं?
आज पोस्ट कोविड इसको हम लोग बोलते हैं, पोस्ट कोविड लक्षण बोलते हैं। पोस्ट कोविड लक्षण में तमाम तरह की शिकायतें देखने को मिलती है कि जैसे कि हेयर फॉल होना, स्किन में प्रॉब्लम होना, अच्छी नींद नहीं आना, एंजाइटी का शिकार हो रहे हैं पेशेंट, डिप्रेशन हो रहे हैं उन लोगों को, बाल काफ़ी झड़ रहे हैं, बॉडी में पेन काफ़ी रह रहा है, मसल्स पेन रह रहा है, थकान हमेशा फील करते हैं, तो चक्कर आना, ये सब तमाम तरह के लक्षण हैं जो पोस्ट कोविड लक्षण हैं। ये तमाम तरह की बीमारियों का इलाज बिना किसी साइड इफेक्ट के होम्योपैथिक में आप ज़रूर कराएं, इससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। ऐसे आपके चैनल के माध्यम से मैं दो चार होम्योपैथिक की दवाइयों का नाम बता देता हूं कि आप अपने भी खुद खरीद के खा सकते हैं बिना किसी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के भी। ये बहुत ही कॉमन दवाई है जो आप कभी भी पोस्ट कोविड लक्षण किसी भी पेशेंट को हो तो आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपका एसिड फॉस 200 चार चार बूंद तीन बार, अल्फा अल्फा क्यू दस दस बूंद तीन बार और चाइना क्यू दस दस बूंद तीन बार आधा कप पानी में डाल के हम लोग लेंगे तो पोस्ट कोविड के प्रायः सभी लक्षण इससे कवर हो जाएंगे। परंतु होम्योपैथिक लक्षणों के आधार पर इलाज होने वाली पैथी है, तो जो भी आपके निजी चिकित्सक हैं, होम्योपैथिक चिकित्सक हैं, अपने जो भी लक्षण हैं, जो भी आपके सिम्टम्स हैं पोस्ट कोविड को, उनसे सारे लक्षणों को शेयर करते हुए आप उस लक्षण के आधार पर आप दवाई अपने हर एक बीमारी का अलग अलग आप सिम्टम्स के आधार पर आप ले सकते हैं।
पोस्ट कोविड की जो होम्योपैथी चिकित्सा है ये कितनी कारगर है, आपको क्या?
पोस्ट कोविड की होम्योपैथिक चिकित्सा बहुत ही कारगर है। प्रायः हमारे क्लिनिक में जब से कोरोना का सेकेंड वेव खत्म हुआ है लगभग, उसके बाद से प्रायः 10 से 15-20 पेशेंट पोस्ट कोविड के प्रतिदिन आते हैं जो ये तमाम तरह के लक्षणों के शिकार होते हैं और उनको इतनी सारी एलोपैथिक की दवाइयाँ, एंटीबायोटिक, पेन किलर, स्टेरॉयड चल चुकी हैं कि जिसके चलते उससे वो अब खाने से भी घबराते हैं। तो उसका एक बहुत ही अच्छा समाधान उनके पास है, होम्योपैथी है, आयुर्वेदिक है। तो इन दवाओं का आप सेवन करने से कोई साइड इफेक्ट नहीं है और इस दवा खाने के बाद पेशेंट आज तीन महीना छः महीना से खा रहे हैं दवाइयाँ, लेकिन लोगों का अभी तक कोई कंप्लेन नहीं है, काफ़ी सुधार भी है और जो भी उससे जो साइड इफेक्ट्स हुए थे उसमें भी काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है।
कोरोना की दूसरी लहर के दौरान जब एलोपैथी और होम्योपैथी की तुलना की गई तो इसको आप किस रूप में देखेंगे?
देखिए, जब कोरोना के जब दूसरी लहर आई तो जब सारे हॉस्पिटल्स फुल थे तो उस समय होम्योपैथिक चिकित्सक एक बहुत बड़ा लोगों के बीच में उभरे, जो एक बहुत बड़ा एक उपयोगी साबित हुए इस बीमारी में। और क्या है कि बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के उन्होंने सांस लेने में तकलीफ़ थी, कफ कंजेशन था, लंग्स के जो प्रॉब्लम थे, कमजोरी थी, थकान था, साथ ही साथ जो कफ खांसी था, लंग्स में जो इन्फेक्शन, जो फाइब्रोसिस एक बीमारी जो ड्यूरिंग कोविड जो लोगों को हो रही थी, उसमें काफ़ी कारगर साबित हुई। ऑक्सीजन लेवल जो पेशेंट का गिर जा रहा था, उसमें भी होम्योपैथिक की कुछ कारगर दवाइयाँ जो काफ़ी प्रचलित हुई, जिसमें स्पीडोस्पर्मा क्यू, कार्बोभेज, वेनेडियम मेट, ये तीन दवाइयाँ हम लोगों ने दी और काफ़ी लोगों को हमने हॉस्पिटल जाने से बचाया।
तीसरी लहर की आशंका अभी तक बरकरार है, इसके इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
तीसरी लहर की जो आशंका है, इसमें हम लोगों ने जैसे कभी एक प्रेडिक्शन थी सरकार की कि सितंबर और ये अक्टूबर में आएगा, एक सेकंड प्रेडिक्शन है दिसंबर जनवरी में आएगा, एक थर्ड प्रेडिक्शन है जो अप्रैल और मार्च में आएगा, मार्च और अप्रैल में आएगा। तो इसमें क्या है कि ये तीनों प्रेडिक्शन में एक प्रेडिक्शन तो हमारा खत्म हो गया, दूसरा प्रेडिक्शन जो है, तीसरा प्रेडिक्शन जो अभी बाकी है, तो हमें सचेत रहने की ज़रूरत है। भारत सरकार और झारखंड सरकार की जो भी गाइडलाइन है, इसका पालन करना जरूरी है। करते हुए हम लोग सचेत रहें, अपने शरीर के रख रखाव रखें, उचित दूरी बना के रखें, मास्क पहन के रखें, और इस जिससे कि आप हम तीसरी लहर से भी बच सकते हैं।
तो जैसा कि सुनने में आया था कि तीसरी लहर बच्चों को बहुत इफेक्ट करेगा, तो आपको क्या लगता है कि बच्चों को क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
देखिए, भारत सरकार की गाइडलाइन है कि बच्चों के लिए भी आई हुई है। हमारी एक पुस्तक है, अभी हमने झारखंड सरकार के एक प्रिवेंटिव जो थर्ड वेव से बचने के लिए एक पुस्तक थी, उसमें मेरी भी करीब तेरह चौदह पेज की एक आर्टिकल आई हुई है कि आयुष के द्वारा आप और होम्योपैथिक चिकित्सा प्रबंधन के द्वारा आप थर्ड वेव से आप कैसे बच सकते हैं। तो उसके लिए बच्चों के लिए भी हमने तमाम तरह के टिप्स उसमें दिए हुए हैं और हमारी वेबसाइट पर भी ये सब ये सारी चीज़ें उपलब्ध हैं। थर्ड वेव की जहाँ तक आशंका है, उसमें बच्चे प्रभावित होने की शंका जरूर जताई जा रही है, लेकिन इसमें बच्चों का इम्यूनिटी पावर हम बड़ों से काफ़ी अच्छा होता है और बच्चे अभी बाहर जा नहीं रहे हैं, स्कूल जा नहीं रहे हैं, तो कोरोना का इफेक्ट होना न के बराबर है। बड़े को सभी को इंजेक्शन लग चुका है, टीकाकरण हो चुका है, तो हमें नहीं लगता है कि बच्चों पे ज़्यादा प्रभावित होगी। डरने की ज़रूरत नहीं है, सचेत रहने की ज़रूरत है। बच्चों का जो उचित खान पान है, गर्म खाना है, योगा है, उनके उचित देखभाल की ज़रूरत है। प्रायः बच्चे इसके शिकार नहीं होंगे, होंगे ये हमारा अपना प्रेडिक्शन है।
और कोरोना के दौरान हमने ये भी देखा कि कई लोगों को वैक्सीन लेना या दवाई लेना प्रीफर नहीं कर रहे थे, उनके बीच अफवाह फैलाई गई थी कि इसका साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, वो मौतें हो जा रही हैं कोरोना के मतलब दवाई लेने की वजह से, तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
भारत सरकार के द्वारा जो भी टीकाकरण उपलब्ध कराया गया है, ये बहुत ही सुरक्षित और सेफ है। कभी ऐसा एक आध दो केस ऐसे देखने को मिले होंगे तो एंजाइटी के चलते, लोगों में एक अफवाह के चलते, अफवाह पे ध्यान ना दें, आप टीकाकरण जरूर कराएं और टीकाकरण से काफ़ी फ़ायदा है इससे। और हम सभी लोग टीका ले चुके हैं और जो लोग टीका नहीं लिए उनको आप प्रोत्साहित करें कि ये मुफ्त टीका है और इतनी बड़ी महामारी का इतना जल्द टीका हमारे भारत सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा जो उपलब्ध कराई जा रही है, इसके एक सहभागी बने, टीकाकरण कराएं। टीकाकरण से कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ना ही ये जानलेवा है, ये, ये पूरी तरह सुरक्षित है।
आ, तो हमने बातचीत की। अगर आप हमारे मीडिया के थ्रू से अगर कुछ दर्शकों को सलाह देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं।
political trends न्यूज़ का मैं धन्यवाद देना चाहूँगा कि इनके माध्यम से इन्होंने ये जागरूकता फैलाने का काम कर रहे हैं, थर्ड वेव से बचाने के लिए आपको, आपके बीच में इन चीज़ों को रख रहे हैं। और अभी के मौसम में आप, और जो अभी मौसम जब चेंज होता है तो तमाम तरह के कफ, कोल्ड, फ्लू, इन्फ्लुएंजा के लक्षण देखने को मिलते हैं, तो इससे सचेत रहें। घर पे जो भी आपकी पुरानी पद्धति, घरेलू चिकित्सा पद्धति का उपयोग करें। जब भी उससे कुछ आराम न लगे, कोई तकलीफ लगे, तो होम्योपैथिक चिकित्सक के से ज़रूर मिलें, अपने नज़दीकी चिकित्सक से। और साथ ही साथ डरने की ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथिक एक आर्सेनिक दवा है, उसका लगातार सेवन 21 डेज पे करते रहें। ये भारत सरकार के द्वारा बताई गई है, जिसकी खुराक की मात्रा है चार गोली प्रतिदिन खाना है तीन दिन तक, चार गोली तीन, तीन डोज, बच्चों के लिए दो गोली तीन दिन तक खानी है, फिर 21 डेज के बाद ये रिपीट करनी है। प्रायः यह आर्सेनिक जो भी लोग पिछले कोरोना काल से इस कोरोना काल तक खाए, उसमें यह देखने को मिला कि उन्हें कोरोना से इफेक्ट वो कम हुए, यदि हुए भी तो हॉस्पिटल जाने की स्थिति नहीं आई, और हॉस्पिटल गए भी तो उन्हें, उन्हें मौत का सामना कम करना पड़ा। ये हमारा central council of research homeopathy का एक सर्वे बताता है कि इससे काफ़ी इफेक्टिव ये दवा रही। इसलिए जब भी घर में बैठे ना, बहुत ही सस्ती दवा है, इसका सेवन करें, आप सुरक्षित रहें।
तो जैसा हमने देखा कि हमने होम्योपैथी चिकित्सक Dr Rajeev Kumar से बात की, उन्होंने आप लोगों को कई तरह के सलाह दिए, मशवरा दिए। तो हमारे political trends में इतना ही आज के लिए। नमस्कार।
हमारा ये न्यूज bullitin आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। देखते रहिए political trends. धन्यवाद।